नमस्कार किसान भाइयों, देसी मुर्गी पालन में आप सभी का स्वागत है। आज हम देसी मुर्गी पालन शुरू करने का कौन सा सही समय है इसके बारे में बातचीत करेंगे। देसी मुर्गी पालन आप पहली बार शुरू करना चाहते हैं तो साल भर में अक्टूबर महीना सबसे अच्छा होता है और इसके पीछे कारण यह है कि हम बैच अगर अक्टूबर महीने में शुरू करते हैं तो इसकी मार्केटिंग दिसंबर महीने में आती है। और पिछले दल दस साल से मैं यह देख रहा हूँ कि सबसे अच्छा रेट हमारे देसी मुर्गियों को मिलता है तो वह दिसंबर महीने में मिलता है, क्योंकि आप सभी को पता है कि थर्टी फर्स्ट दिसंबर के सेलिब्रेशन के लिए सबसे ज़्यादा सेल अगर होता है मुर्गियों का तो थर्टी फर्स्ट दिसंबर पे होता है। तो इसलिए हमें अगर शुरुआत करनी है तो अक्टूबर महीना हमारे लिए सही होता है। लेकिन यही करते समय हमें कुछ बातें ध्यान रखनी होती है। इस महीने में शुरुआत करते हैं तो इस महीने में बारिश का समय जो होता है वह ख़त्म होता है और ठंड का मौसम शुरू होता है। तो जैसे ही नया बैच हम शुरू करना चाहते हैं तो रात के समय में टेम्परेचर डाउन होने के चांसेस रहते हैं। तो Brooding का आपको अच्छा खासा ध्यान रखना होता है। Brooding प्रॉपर तरीके से होनी ज़रूरी है। Brooding प्रॉपर तरीके से नहीं होती है तो मॉर्टेलिटी बढ़ने के चांसेस होते हैं। तो यह पहली बात आप ध्यान रखें। उसी तरह दूसरी महत्वपूर्ण बात यह होती है कि हमें फीडिंग के ऊपर भी ध्यान रखना है, क्योंकि हमारे पास जब चूज़े आते हैं तो उन्हें प्रॉपर फीड देना ज़रूरी होता है। हमारी फीडिंग अगर प्रॉपर नहीं होती है तो हमारे बर्ड्स जो है उनका वेट गेन प्रॉपरली नहीं होता है। और जैसे कि हमारा टारगेट रहता है कि थर्टी फर्स्ट दिसंबर तक हमारे बर्ड्स की मार्केटिंग करनी है और फीड यूज़ अच्छा हमने नहीं किया तो उनका वेट बढ़ता नहीं है। और पंद्रह दिसंबर को हमारे पास जो वन के जी की मुर्गियाँ तैयार होनी ज़रूरी है वह तैयार नहीं होती है। तो जैसे ही अक्टूबर महीने में हम बैच शुरू करते हैं तो उनका फीडिंग भी प्रॉपर होना ज़रूरी है। वैसे देखा जाए तो देसी मुर्गी पालन की शुरुआत हम साल भर किसी भी महीने में कर सकते हैं, लेकिन हमें पता है कि पहला बैच अगर हमारा प्रॉफिटेबल जाता है, अच्छा एक्सपीरियंस हमें आता है तो हमारा कॉन्फिडेंस बढ़ता है। इसलिए हमें यह ध्यान रखना होता है कि हमारी पहली बैच जो है वह प्रॉपर तरीके से निकले और ख़ास तरीके से जो मार्केटिंग का पार्ट है वह अच्छे से कवर होना ज़रूरी है। तो जिन किसान भाइयों को फर्स्ट टाइम यह देसी मुर्गी पालन का बिजनेस शुरू करना है वह अक्टूबर महीने में शुरू कर सकते हैं। खाली हमने जो केयर आपको बताई है कि Brooding की केयर और प्रॉपर फीडिंग, यह दो बातें अगर आप मेंटेन करते हैं तो आपके बर्ड जो है वह अच्छा वेट गेन करते हैं और आपको वेट जब अच्छा आता है तो मार्केटिंग के लिए भी आपको यह बर्ड अच्छे रहते हैं और अच्छा प्रॉफिट यह बर्ड आपको दे के जाते हैं। पिछले दस सालों से मैं देख रहा हूँ कि थर्टी फर्स्ट दिसंबर जो है यह सबसे अच्छा टाइम देसी मुर्गियों की मार्केटिंग के लिए माना जाता है। तो सभी किसान भाइयों से मेरा यही निवेदन है कि आप अक्टूबर महीने में अगर अपनी बैच शुरू कर रहे हैं तो उसका प्रॉफिटेबल मार्केटिंग जो है वह आप दिसंबर महीने में करें और अच्छा प्रॉफिट कमाएं। तो आज हम यहाँ पर रुकते हैं। आप सभी का धन्यवाद।